हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में SSC MTS application status के बारे में बात करने वाले हैं कि C R, N R, N W R, M P R, W R, N E R, K K R इन सभी रीजन के कैंडिडेट का एप्लीकेशन स्टेटस का लिंक कब तक जारी किया जाएगा, इन सभी रीजन के कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन स्टेटस लिंक कब तक जारी किया जाएगा, इसके लिए आप लोगों को कंफर्म डेट बताने वाले हैं। साथ ही जानने वाले हैं कि SSC MTS का admit card कब तक जारी किया जाएगा, क्योंकि इससे जुड़ा एक अपडेट आया है और आपके एग्जाम डेट में क्या बदलाव हुआ है, सारी बातें इस वीडियो में जानने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले SSC MTS के admit card से जुड़ा अपडेट देख लेते हैं। तो ये अपडेट लाइव हिंदुस्तान टीम के माध्यम से 23 सितंबर दोपहर दो बजकर इक्कीस मिनट पर दिया गया है, जिसमें कहा जा रहा है कि SSC MTS भर्ती परीक्षा पेपर वन का admit card जल्द होगा जारी। SSC MTS admit card कर्मचारी चयन आयोग की मल्टीटास्किंग स्टाफ 2020 भर्ती परीक्षा का admit card कुछ दिनों में जारी होने वाला है। संभवतः अगले सप्ताह के शुरुआत में MTS admit card जारी हो सकते हैं। admit card जारी होने पर परीक्षार्थी इन्हें S S C dot N I C dot in पर जाकर डाउनलोड कर सकेंगे। SSC MTS भर्ती परीक्षा के पेपर वन का आयोजन 5 अक्टूबर से 20 अक्टूबर 2021 के बीच किया जाएगा। तो SSC MTS के एग्जाम 5 अक्टूबर से ही शुरू होंगे, लेकिन 20 अक्टूबर तक नहीं चलने वाले हैं। SSC MTS के एग्जाम 2 नवंबर तक चलने वाले हैं, क्योंकि ईस्टर्न रीजन एवं साउथर्न रीजन कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन स्टेटस लिंक जारी हो चुके हैं और इनमें कई कैंडिडेट के एग्जाम 2 नवंबर को भी दिखा रहे हैं, इसलिए आपका एग्जाम 2 नवंबर तक चलने वाले हैं। तो SSC MTS का एग्जाम आपका 5 अक्टूबर से लेकर 2 नवंबर तक चलने वाले हैं। अब बात करते हैं C R, N R, N W R, M P R, W R, N E R, K K R इन सभी रीजन के कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन स्टेटस लिंक कब तक जारी किया जाएगा। तो इन सभी रीजन के कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन स्टेटस लिंक आपका 27 सितंबर तक जारी कर दिया जाएगा। 27 सितंबर तक इन सभी रीजन के कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन स्टेटस लिंक एक्टिवेट करा दिए जाएंगे। तो 27 सितंबर तक सभी रीजन के कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन स्टेटस लिंक एक्टिवेट करा दिए जाएंगे, यानी कि 27 सितंबर तक सभी कैंडिडेट को पता चल जाएगा कि उनके एग्जाम किस डेट में होंगे और कहाँ होंगे। वहीं admit card की बात करें तो admit card आपका एग्जाम डेट से 4 दिन पहले डाउनलोड होंगे। एग्जाम डेट से 4 दिन पहले ही आपके admit card डाउनलोड होने शुरू होंगे। तो SSC MTS exam से जुड़ा जैसे कि और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके अलावा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।